कर्नाटक से शुरू हुआ हिजाब विवाद पर आज सुप्रीम कोर्ट में फिर सुनवाई होनी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने साफ इनकार कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम सोचेंगे कि कब इसमें दखल देने का सही समय है। कर्नाटक हाई कोर्ट के अंतिम फैसले के बाद हिजाब मामले की याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हुआ। इसमें कांग्रेस नेता बीवी श्रीनिवास राव की याचिका शामिल थी। इससे पहले गुरुवार को कर्नाटक हाईकोर्ट ने अगले आदेश तक स्कूल और कॉलेजों में धार्मिक कपड़े पहनने पर रोक लगाई थी। कर्नाटक हाईकोर्ट के अंतरिम आदेश को चुनौती देते हुए वकील देवदत्त कामत ने दलील रखी थी कि हाईकोर्ट का अंतिम आदेश उचित नहीं है, एग्जाम भी सर पर हैं। इस पर सीजेआई ने कहा कि अभी हाई कोर्ट सुनवाई कर रही है, लिहाजा उनको ही इसे सुनने दिया। वहीं कोर्ट में एसजी तुषार मेहता ने जब कहा कि इसे राजनीतिक और धर्म से नहीं जोड़ना चाहिए, तो इसी बीच एसजी तुषार मेहता को बीच में रोकते हुए सीजेआई ने कहा कि हम सभी नागरिकों के मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए बैठे हैं। कोर्ट में देवदत्त कामत ने कहा कि मामले पर सोमवार को सुनवाई की जाए। इस बात पर सीजेआई ने कहा कि मामले को बड़े स्तर तक न फैलाया जाए। इसका जवाब देते हुए सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि हिजाब विवाद पर हाई कोर्ट को फैसला लेने दिया जाए। एसजी की बात पर सीजेआई ने कहा कि हम भी राज्य की स्थिति और हाई कोर्ट की सुनवाई पर नजर रख रहे हैं। हमें यह भी देखना है कि क्या इस मुद्दे को राष्ट्रीय स्तर पर लाना चाहिए या नहीं। हमें सबके संवैधानिक अधिकारों की रक्षा करनी है। हमें देखना होगा कि हमारे इसमें दखल देने का क्या ठीक समय है। आज सुप्रीम कोर्ट में एशद सिफा और आरिफ जमील की याचिका को तुरंत सुनवाई के लिए मेंशन किया गया है। दरअसल कर्नाटक सरकार ने राज्य में कर्नाटक एजुकेशन एक्ट 1983 की धारा 133 लागू कर दिया है। इसी वजह से सभी स्कूल कॉलेज में यूनिफॉर्म को अनिवार्य कर दिया गया है। इसके तहत सरकारी स्कूल और कॉलेज में तो तय यूनिफॉर्म पहनी ही जाएगी, प्राइवेट स्कूल भी अपने खुद की एक यूनिफॉर्म चुन सकते हैं।